हेलो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Ravenna rasoi में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे भटूरे। तो भटूरे का आटा और मेजरमेंट कैसे लगाएंगे देखिए। तो मैंने इधर 1.5 किलो मैदा ली है, तो आधा किलो सूजी, और मैं टिप्स भी बताती रहूँगी साथ साथ में। सूजी हमें पीस के लेनी है, बारीक सूजी लेनी है, और चीनी भी हमें पिसी हुई ली है। मैंने 1 चम्मच चीनी डाली है और सेंधा नमक डाला है। इसमें मीठा सोडा डालेंगे, 1 पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे, बेकिंग पाउडर डालेंगे इस तरह से। और साथ में हम इसमें खट्टा दही डालेंगे, इससे हमारा खमन अच्छे से आटे का उठेगा। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ क्या क्या डाला है मैंने। सूजी डाली है, सूजी हमें पीस के लेनी है। 1 चम्मच चीनी डाली है, वो भी हमें पीस के लेनी है। और सेंधा नमक डाला है, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और दही। अब इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह दोनों हाथों से। मैंने सब टिप्स बता दी हैं, नहीं तो हमारे भटूरे अच्छे नहीं बनेंगे। और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम एक मीडियम आटा लगा लेंगे, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो इसका एक मीडियम आटा लगा लेंगे इस तरह से। आप देखिए इस तरह से। अब इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे इस तरह डाल करके, और परात में इसको अच्छे से फैला के इस तरह से, और थोड़ा पानी का छींटा दे के इस तरह करके पानी का छींटा दे के फिर से इसको इकट्ठा करेंगे। और इकट्ठा करने के बाद इसको हम थोड़ा घी लगाएंगे ताकि हमारा बैटर सूखे ना। और इसके बाद फिर हम एक पतीला लेंगे और इसको, ये थाली से कवर नहीं हो रहा है तो हम इस पतीला लेंगे और इसको ऐसे कवर रख करके थोड़ी देर धूप में रख देंगे, 10-15 मिनट या आधा घंटा के लिए। आपके इधर धूप आ रही है नहीं आ रही तो आप गर्म जगह पे रख सकते हैं। अगर नहीं है गर्म जगह थोड़ी देर वैसे रख दीजिए। देखिए अब आपको ऐसे लग रहा होगा कितना पतला हो गया, पर देखिए 2 मिनट के बाद ही इतना स्मूथ आटा हो जाएगा कि भटूरे इतने अच्छे और फूले फूले बनेंगे। तो मैंने फिर से घी लगा लिया है और इसको अब अच्छे से हम बांध लेंगे इस तरह करके। देखिए अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। और ये आटा 10-12 लोगों के लिए और या 15 लोगों के लिए बहुत रहेगा आटा, बच्चों के साथ में 15 लोग फिट बैठ जाएंगे। 1.5 किलो मैदा है और आधा किलो सूजी है। और सूजी हमें पीस के ही लेनी है, नहीं तो हमें भटूरे में उसका स्वाद आएगा। चलिए मैं आपको भटूरा बना के दिखाती हूँ। आपको जितना आटा निकालना है थोड़ा निकाल लिए और बाकी को हम ढक के रखेंगे। देखिए मैंने आटा तैयार कर लिया है। अब थोड़ा सा इसमें तोड़ के साइड में रख लेंगे और ढक के इसको अलग से रख देंगे। चलिए मैं बनाना बताती हूँ और दिखाती हूँ आपको। इतने फूले फूले भटूरे बने हैं मेरे। और कितना देखिए कितना स्मूथली मेरा भटूरा बिल रहा है, कितना आसानी से, और चिपक भी नहीं रहा है। देखिए कितना आसानी से फैल रहा है। तो जो जो मैंने टिप्स बताई है वो फॉलो कीजिए और इस तरह से भटूरे का आटा लगाकर तैयार कर लीजिए। और हम नहीं बनाएंगे तो ऐसा लगता है कि कितना हार्ड है, ट्राई करेंगे तो आसान है, इतना हार्ड नहीं है। देखिए इस तरह से स्मूथली। चलिए इस तरह से हम थोड़ा तेल डाल के भटूरे को फुला लेंगे इस तरह से। देखिए हमारा कितना फूला फूला भटूरा बनकर रेडी हुआ है। देखिए, bye, thanks for watching video.